14 अगस्त के मोके पर भारतिय जन्ता पाइटी विभाजन विभीशिका इसमिती दिवसका आयज़न कर रही है तमाम जगों पर मौन जूलूस का कारकरम भी होगा उत्तप्रदेश सरकार में मंतरी है दानिश अजाद अंसारी किस तरीके से ये कारकरम होगे और लगता है आपको जो तस्वीरे हैं वो भी सबको साजा की जाएंगे और बताये जाएगा हमारे देश का इतिहास रहा है और किस तरीके से किन परिस्थितियों से हमारे देश गुजरते हुए आज विश्यो का सबसे सक्तिशाली देश बनने के दिशा में आगे बढ़ा है हमारे युवाओं क देश का इतिहास और देश का भवश दोनों की जानकारी होनी चाहिए अधितना जी ने हमेशा देश से जुड़ी जितनी भी बाते हैं प्रदेश से जुड़ी जितनी भी बाते हैं समाज के सामने रखते हुए प्रदेश और देश को विखास की तरफ आगे बढ़ाने में स अभी मदर्सों में जो है वो तिरंगा भी फैराने के आपने निर्देश दिये हैं अल्प संक्यों को लेकर क्या कैसे रहे गई पूरा युजन देखिए हमेशा से मदर्सों में धुमधाम से सुतनता दिवस का युजन होता है लेकिन हमने जब से योगी सरकार देश में तिरंगा यात्रा निकली और लखनव में लगवक 10,000 के संख्या में मदर्सों के बच्चों ने तिरंगा यात्रा हाजद गज में निकाली थी और यह अपने आप में एक बहुत अच्छा दृष्य था एक एकता का और एक विकास का दृष्य था आज इस तरीके से चाहे हमारे देश में टोपी पहने हुए हमारे भाई हो या तिलक लगा हुए हमारे भाई हो हिंदू भाई हो मुस्लिम भाई हो एक जुट होकर अपने आपको देश भक्ती में सरवोर करते हुए तरक्की के तरफ तालीम की तरफ विकास की तरफ रोजगार की तरफ आगे तिरंगा लेके लोगों को अपने घरों में तिरंगा लगाने के लिए प्रिरीद भी करेंगे तो अपने आप में ये बताता है कि हमारे नौजवान जिम्यदारी के साथ अपने शिक्षा तालीम की तरह भी बढ़े और जूड कि समाजिक जिम्यदारी है उसका भी वो निर्व पार्टी का एक अलग एजंडा है समाज से अलग हटके उसको कभी समाज में एक जुट्टा वो लोग नहीं चाहते हैं वो चाहते हैं कि हमेशा हमारा समाज जो है वो बटा रहे ताकि उनकी वोट बैंक की पॉलिटिक्स उनकी राजनीती चलती रहे अगर 15 अगस्त को हम अपन है हर अच्छी चीज का भी विरोध करना यह विपक्ष की जिम्हेदारी नहीं है यह विपक्ष का काम नहीं है अगर सरकार कोई सकरात्मक कदम करती है को अच्छा पहल उठाती है तो विपक्ष को भी आगया कि उसका साथ देना चाहिए अगर हम दीपी पे तिरंगा अब तिरंगा बाइक रैली निकाले लोग को प्रणीत करें सेनानियों के बारे में बताएं हमारे क्रांतिकारियों के बारे में बताएं यह 15 अपना दिपावली और इद मनाते है पर आपिल करें गें कि वो भी अपनी डीपी में उनको भी घंडा लगाना चाहिए हमारे इद मनाते हैं दिपावली मनाते हैं उसी तरीके से स्वतंतर दिवस बनाएं वो ऐसी कह रहे हैं कि भाजपा जो है वो मुस्लिमों को दरकिनार कर रही है गोट से को याद करती जबकि देश के अजादी में जो है वो पहली सजा एक मुसलिम को ही हुई थी देखें जिस तरीके से हमारी केंदर की मोदी सरकार ने पूरी इमानदारी से आज मुसलिम समाज के डेवलोप्मेंट के लिए काम किया है आज आप देखें चाहें मुसलिम समाज की तालीम की बात हो उनके रोजगार की बात हो उनके स्वास्त की बात हो उनके अलपसंगे सब्सक्राइब देखा समने की मुस्लिम समाज के लोगों ने वोट दिया जीत के तो अपने दर्शाता है तो इतनी तकलिफ क्यों होती है देखे बात यह है कि हम सब एक जूठ होकर आगे बढ़ें और इसमें सभी दल देखिए राजनीती अलग जगह है देशभक्ती अलग ज हुआ चाहिए विभाजन विभी शिक loves के बारे में सबको बताना चाहिए तो यह तो देश की बात है ना हमको देश के बात पे एकlection होना चाहिए यही समाज की जरूरत है यही समाज की मांग है